हेलो दोस्तों, यस कुक फॉर यू मैं आपका स्वागत। मैं आज बना रही हूँ Carrot Rice. Carrot Rice बनाने के लिए एक कप राइस, धनिया पुदीना एक कटोरी, छोटा साइज़ का प्याज, चार से पाँच कैरेट कद्दूकस कर लिया है, छोटा साइज़ का कैप्सिकम और दो हरी मिर्च, चने की दाल, जीरा, राई आधा आधा चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर, चुटकी भर हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच नींबू का रस। एक कलाई रख लिया है, थोड़ा कलाई गरम करके दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तेल थोड़ा गर्म होने के बाद हमारे जीरा, राई और चने की दाल डाल देंगे। एक बार अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद प्याज प्याज डाल के भी एक बार अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद कैप्सिकम और हरी मिर्च वो भी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। मतलब ज़्यादा फ्राई नहीं होना है, थोड़ा कच्चा पक्का होना है। चुटकी भर हल्दी हल्दी डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिला लिया है। अभी हमारा कद्दूकस किया कैरेट डाल देंगे। कैरेट डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब करना। हमारा कैरेट भी अच्छे से मिला लिया है। और स्वाद अनुसार नमक, मैं नमक थोड़ा कम डाल रही हूँ। पहले हम राइस में डाल चुके हैं, इसलिए मैं थोड़ा कम डाल रही हूँ। नमक डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे। हमारा कैरेट भी अच्छे से फ्राई हो गई है। अभी हम लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर, हमारा मसाला भी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिला लिया है। अभी हम हमारा एक कप राइस डाल देंगे। राइस डाल के भी अच्छे से अच्छे से मिला लेंगे।
धीरे से अच्छे से मिला लेंगे। बहुत सिंपल रेसिपी है और हेल्दी भी है। अच्छे से मिलाने के बाद अभी हम पुदीना और धनिया दोनों डाल के अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद लेमन जूस डाल देंगे। लेमन जूस डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे। हमारा Carrot Rice बन गई है। अभी हम गैस ऑफ कर देंगे और अभी हम गैस ऑफ कर दिया है। सर्व बाउल में सर्व करेंगे। धीरे धीरे करके पूरा सर्व कर लेंगे। ये हमारा lemon rice. Please like, share and subscribe करना और बेल आइकन दबाना। बेल आइकन दबाने में हमारा नया नया वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहेगा।